हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सिद्धार्थ सिन्हा और ये जो वीडियो आपका CAIIB का B F M bank financial management module B पढ़ रहे हैं, यूनिट नंबर एट है, risk and basic risk management framework के ऊपर हम लोग भी पढ़ाई करेंगे। अगर आप प्रॉपर वीडियो कोर्स करना चाहते हैं CAIIB के ऊपर तो मेरा फोन नंबर भी दिया हुआ है या इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स भी मेरा दिया हुआ है। चलिए हम लोग इस कोर्स को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले चीज क्या है, रिस्क। क्या समझते हैं आप रिस्क से? क्या समझ में आ रहा है रिस्क क्या क्या मतलब? तो सबसे पहला पॉइंट हो गया रिस्क। क्या समझते हैं आप रिस्क से? हम रिस्क को ये ऐसा बोल सकते हैं कुछ भी अनप्रेडिक्टेबल चीज है जिसको हम प्रेडिक्ट ही नहीं कर सकते। रिस्क वो चीज है जिसको हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, या प्रेडिक्ट तो कर सकते हैं बट हम उस अनसर्टेनिटीज को नहीं बता सकते, या हम कितना रिस्क जुड़ा है वो हम नहीं बता सकते हैं, या अनसर्टेनिटी हम बोलते हैं। इसको बोल सकते हैं कि अनसर्टेनिटी, आपको ऐसा नहीं लग रहा होगा कि कुछ नुकसान होगा बट नुकसान हो गया। आपने ऐसा कभी सोचा नहीं होगा कि नुकसान होगा बट नुकसान हो गया, यानी अनसर्टेनिटी, ठीक है, आपको मालूम ही नहीं है। और अनसर्टेनिटी का यहाँ पे क्या मतलब है, जब हम बैंक की बात कर रहे हैं, बैंक क्या होता है, पैसे का लेन देन, फाइनेंशियल, तो रिवर्स या बोल सकते हैं नेगेटिव या आप बोल सकते हैं एडवर्स आउटकम हुआ। जो भी जहां भी पैसा लगाया, लोन दिया, चाहे आप मानो कि फॉरेन एक्सचेंज का कुछ कर रहे हैं, ट्रेजरी का काम कर रहे हैं, शेयर खरीदा, वो आप सोचे बढ़ेगा, वो घट गया, यानी रिवर्स आउटकम हो गया। तो आप बोल सकते हैं या एडवर्स आउटकम हो गया। एडवर्स उस संबंध में जो प्लान्ड ऑब्जेक्टिव होता है, एक्सपेक्टेशंस होता है, तो वो रिस्क को बोला जाता है। उसी चीज को रिस्क को बोलते हैं। नहीं, रिस्क का मतलब है अनप्लान्ड, अनप्लान्ड रिजल्ट जो आ गया, ये अनप्लान्ड बोलनी चाहिए, आप बोल सकते हैं अनसर्टेनिटी जो जुड़ा हुआ है, ठीक है। रिस्क का मतलब हो गया as uncertain uncertainties resulting in adverse outcome. आप प्लीज नोट्स बनाते चलना, ठीक है। और यहाँ पे पार्ट वन कर लीजिए, जैसे कई पार्ट्स में वीडियोस होती हैं। फिर आप बोल सकते हैं कि adverse in relation to planned objectives और एक्सपेक्टेशंस।
तो वो क्या रहा है, ये अनसर्टेनिटीज है जिसकी वजह से आपको एडवर्स आउटकम आया। और एडवर्स आउटकम किसकी वजह से, आपका जो रिलेशन था प्लान्ड ऑब्जेक्टिव या एक्सपेक्टेशन वैसा हुआ नहीं, उसका उल्टा हो गया। अब आइए फाइनेंशियल रिस्क के ऊपर। सब कुछ सेम रहेगा, अनसर्टेनिटी जुड़ा हुआ है और ये पैसे से जुड़ा हुआ, फाइनेंस से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो ये बोलता है अनसर्टेनिटी जिसकी वजह से आपको एडवर्स वेरिएशन आ रही है प्रॉफिटेबिलिटी का, या आप बोल सकते हैं लॉसेज हो रहे हैं। जितना प्रॉफिट होना चाहिए उतना प्रॉफिट नहीं हुआ, उससे कम प्रॉफिट हुआ, लो प्रॉफिट या लॉसेज हो गया, दोनों चीजें आ गई इसमें। तो financial risk are uncertainties resulting in adverse variations, adverse variation of outcome of profitability, तो आप लिख सकते हैं that is low profitability और आउटराइट लॉसेस। तो फाइनेंशियल रिस्क क्या है, ये एक तरह का अनसर्टेनिटी जुड़ा हुआ है जिसकी वजह से रिजल्ट क्या और एडवर्स वेरिएशंस हो रही हैं आउटकम में, जो भी प्रॉफिटेबिलिटी है, यानी हम बोल सकते हैं कि लो प्रॉफिटेबिलिटी आपको हो रहा है या लॉसेज आपको हो गया, ठीक है, या ज्यादा लॉसेज हो गया। अब हम बात करेंगे इंपैक्ट ऑफ अनसर्टेनिटीज की। तो क्या इंपैक्ट हो सकता है, और ये जो इंपैक्ट है अनसर्टेनिटीज का वो जुड़ा हुआ है सेल वॉल्यूम के साथ। नेचुरल सी बात है, अगर आपको अनसर्टेनिटी से यानी प्रॉफिट कम हो रहा है तो कहीं ना कहीं सेल्स की वॉल्यूम कम हो गई, सेल प्राइस कम हो गया, परचेज प्राइस एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस बढ़ गए, ट्रांसपोर्टेशन खर्चा बढ़ गया। ये सारे एक रिस्क फैक्टर है, ये एलिमेंट्स हैं। हम बोल सकते हैं कि जो इम्पैक्ट होता है अनसर्टेनिटीज का, उसके रिस्क फैक्टर्स, उसके एलिमेंट्स जो जुड़े हुए होते हैं, sales volume, sales price, purchase price, administration, administrative expenses का, ट्रांसपोर्टेशन एक्सपेंसेस का, ये सारी चीजें आपको अनसर्टेनिटीज की तरफ ले जाती है या उसका इम्पैक्ट होता है, ठीक है। तो आप लिख सकते हैं कि इम्पैक्ट ऑफ, जो भी मैं लिख रहा हूँ ना प्लीज लिखते चलिएगा, तो फायदा ज्यादा समझ में आएगा आपको, ठीक है। Impact of uncertainties are associated with sales volume, sales price, purchase price, administration, uh, administrative, purchase price, administrative expenses and transportation expenses, which are risk factors या elements, which are risk factors या elements। अब समझिएगा बात, यहाँ पे हम लोग क्या बात कर रहे हैं, रिस्क फैक्टर है या एलिमेंट्स है। अगर जो आपका बिजनेस में लॉस हो रहा है, अनसर्टेनिटी का मतलब क्या हुआ, जो भी बैंकिंग बिजनेस हो रहा है उसमें कुछ ना कुछ लॉस हो रहा है या उतना प्रॉफिट नहीं हो रहा जितना होना चाहिए, यही मतलब हुआ। तो ये जो फैक्टर है, रिस्क फैक्टर है चाहे एलिमेंट्स है, किससे जुड़ा हुआ है, तो ये जुड़ा हुआ है आपका एसोसिएटेड किसके साथ, सेल्स वॉल्यूम। अगर सेल्स वॉल्यूम कम हो गया तो, यानी सेल्स वॉल्यूम गिर गया तो सेल्स प्राइस आपने कम कर दिया मार्केट में कंपटीशन बढ़ने की वजह से, ठीक है। परचेज प्राइस, एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस ये महंगा हो गया, यानी जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपेंसेस है ये खर्चा बढ़ जाए आपका, ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा बढ़ जाएगा अगर आपका, तो नेचुरल सी बात है आपकी प्रॉफिट में असर करेगा। आया समझ में बात? तो सारे पॉइंट्स को आप लिख लीजिए। अब इसमें देखिए बोलता है कि जो अनसर्टेनिटीज अनसर्टेनिटीज का जो एसोसिएशन होता है रिस्क एलिमेंट के साथ, वो सीधा सीधा सा बात है। अब मैंने जैसा ही आपको बताया कि जो रिस्क फैक्टर्स है वो अनसर्टेनिटी के साथ जुड़े हुए हैं। आपको नहीं मालूम है कि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट कब बढ़ गया, आपको नहीं मालूम कंपटीशन में इतना आई, आपको सेल्स का प्राइस गिराना पड़ गया अपना, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होगा, नेचुरल सी बात है, कहीं ना कहीं इंपैक्ट होगा। कहाँ इंपैक्ट होगा? नेट कैश फ्लो, जो भी कोई भी बिजनेस हो उसकी जो कैश फ्लो है वो कम हो जाएगी, ठीक है, या इन्वेस्टमेंट जो है वो उस पर असर पड़ेगा। और इस तरह का जो इम्पैक्ट होता है अनसर्टेनिटीज का, तो यहाँ पे नेट कैश फ्लो में बहुत सारी चेंजेस आती हैं। चेंजेस का मतलब वेरिएशंस आती हैं। अगर अनसर्टेनिटीज दो प्रकार से होती हैं, फेवरेबल और अनफेवरेबल। हम लोग हमेशा अनफेवरेबल की बात करते हैं। देखिए रिस्क दो चीज का होता है ना, आप सुनते होंगे रिस्क का दो प्लस पॉइंट है। देखिए समझिएगा बात को, रिस्क का मतलब है अनसर्टेनिटीज। अच्छा, रिस्क से दो चीजें हो सकती हैं, प्लस और माइनस। प्लस मतलब फेवरेबल हो गया आपके लिए, आपके पक्ष में गया, और अनफेवरेबल यानी आपके अगेंस्ट हो गया। दोनों का एक एग्जांपल मैं देता हूं। आप जब शेयर मार्केट में पैसा लगाते हैं तो आप सुनते ही होंगे कि ये क्या है, मार्केट रिस्क है। क्या है? मार्केट रिस्क है। तो रिस्क तो जुड़ा हुआ, ये रिस्क का क्या मतलब है? अनसर्टेनिटीज है। यानी अगर नसीब साथ दिया आपके लिए हो सकता है कि फेवरेबल हो गया, आप खूब पैसा कमाए, और नहीं नसीब साथ दिया, अनफेवरेबल है, तो आपका पैसा डूब गया। ठीक है, दोनों चीजें होती है। तो हम लोग क्या कहते हैं कि फेवरेबल वाली बातें हम लोग नहीं करते यहाँ पे, हम लोग फेवरेबल की बात नहीं करेंगे, हम लोग सिर्फ और सिर्फ अनफेवरेबल की बात करते हैं। आया समझ में? क्लियर हो गई बात? चलिए इसी चीज को हम लोग लिख लेते हैं थोड़ा। Uncertainties associated with risk elements, अभी पढ़े थे ना risk elements, impact the net cash flow of any business or investment। ठीक है, फिर आगे एक पॉइंट और लिख सकते हैं, under impact of uncertainties, variations in net cash flows takes place. ठीक है, अब मैंने जैसे होता है फेवरेबल और अनफेवरेबल होता है, this could be favourable as well as unfavourable. ठीक है, the possible impact of risk is, जो यहां लिख सकते हैं, this possible the possible unfavourable impact is the risk of business. यहाँ जो अनसर्टेनिटीज है जो कि जुड़ा हुआ है, क्या है अनसर्टेनिटीज है जो कि एसोसिएटेड है किसके साथ, जो रिस्क एलिमेंट होती है नेट कैश फ्लो किसी भी बिजनेस या इन्वेस्टमेंट के साथ। हम यहाँ बात कर रहे हैं क्या अनसर्टेनिटीज की बात कर रहे हैं, जो अनसर्टेनिटीज जुड़ी हुई है रिस्क एलिमेंट जो कि इम्पैक्ट करेगा नेट कैश फ्लो किसी बिजनेस या इन्वेस्टमेंट के साथ। ठीक है, अब यहाँ बताया कि जो अनसर्टेनिटीज का इम्पैक्ट होता है उसका मतलब क्या है, नेट कैश फ्लो का वेरिएशंस यानी चेंजेस क्या है। हो सकता है नेट कैश फ्लो प्लस हो जाए, बढ़ जाए, या नेट कैश फ्लो घट जाए, माइनस हो जाए। तो इसका वही चीज बताया जो मैंने यहाँ लिखा है कि ये फेवरेबल भी हो सकता है और अनफेवरेबल भी हो सकता है। नेचुरल सी बात है, जो हमारे लिए अच्छा है हम वो बात नहीं करेंगे, फेवरेबल वाली बात नहीं करेंगे। जो अनफेवरेबल यानी पॉसिबल अनफेवरेबल इंपैक्ट, जो भी पॉसिबल अनफेवरेबल इंपैक्ट होता है उसी को हम लोग बोलते हैं रिस्क ऑफ बिजनेस। आया समझ में? इसको क्या बोलते हैं हम लोग, रिस्क ऑफ बिजनेस बोलते हैं। ये सारा पॉइंट्स प्लीज लिखते चलिएगा। ओके, अब देखिए बोलता है कि लोअर रिस्क, अगर जितना रिस्क कम होगा उतना कम उतना कम वेरिएबिलिटी होगा आपका नेट कैश फ्लो में, अपसाइड या डाउनसाइड। ठीक है, हायर रिस्क मतलब हायर अपसाइड और डाउनसाइड। समझिएगा बात, मैं इसको समझाता हूं आपको। जो हमारे पास कैश फ्लो होता है, नेट कैश फ्लो, अगर हम इसमें आप ऐसा बोल दें कि लो वेरिएशन है, क्या है, लो वेरिएशन है, यानी वेरिएशन मतलब क्या होता है, चेंज, कम चेंज करता है। इसका मतलब क्या हुआ, पॉजिटिव या नेगेटिव होना, ये दोनों आपको लो मतलब क्या बोलेंगे, आ, इसका इंपैक्ट जो होगा लोअर रहेगा, इंपैक्ट जो होगा वो लोअर होगा। पर अगर यही कैश फ्लो जहां पे हाई वेरिएशन है या चेंजेस हो रही हैं, ठीक है, तो वहां पे क्या हो जाएगा, हाई इंपैक्ट हायर होगा। ठीक है, याद रखिए बात, इंपैक्ट क्या हो जाएगा इस केस में, हायर हो जाएगा। तो हम लोग यही चीज लिख लेते हैं। तो यहां पे क्या बता रहा है कि lower risk implies lower variability in net cash flow with lower upside and downside potential। ठीक है, इसी में एक पॉइंट है कि higher risk would imply higher upside and downside potential। आया समझ में? तो यहाँ पे क्या बोलते हैं, जितना रिस्क कम होगा, जितना लो रिस्क रहेगा, जितना रिस्क कम होगा, वो सीधा सा मतलब उसका वेरिएबिलिटी यानी जो चेंज करेगा वो कम चेंज करेगा नेट कैश फ्लो। ठीक है, यानी नेट कैश फ्लो कम चेंज करेगा, इसका क्या मतलब, इसका इंपैक्ट क्या होगा, कम इंपैक्ट होगा, लोअर इंपैक्ट होगा, या लोअर अपसाइड और डाउनसाइड पोटेंशियल होगा, यानी ऊपर जाने की संभावना और नीचे आने की संभावना भी कम होगी। अगर मैं बोलूं ये ऐसे नीचे जाए या ऐसे ऊपर जाए, इसकी संभावना क्या है, कम है, लेस है, लोअर है ना, आप बोल सकते हैं कि संभावना लेस है। पर जहां पे हायर रिस्क है तो वो इंप्लाई करता है कि हायर अपसाइड होगा और डाउनसाइड की पोटेंशियल, यानी ये ऊपर भी ज्यादा जाएगा नीचे भी ज्यादा जा सकता है, यानी ये हाई हो गया इस केस में।
समझ में आई बात? अब एक और है जीरो रिस्क का, जरा देख लीजिए। जीरो रिस्क का मतलब होता है कि इसमें किसी भी तरह का कोई चेंज नहीं होने वाला है नेट कैश फ्लो में, और रिटर्न जो होता है जीरो रिस्क इन्वेस्टमेंट में हमेशा कम होता है अगर आप कंपेयर करते हैं जो दूसरे अदर अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल होती है मार्केट में। तो एक चीज याद रखिएगा, जीरो रिस्क का मतलब कि कैश फ्लो में ज्यादा चेंजेस नहीं होती हैं या कोई चेंजेस नहीं है, ज्यादा नहीं, जीरो रिस्क का मतलब कोई चेंज नहीं होगा, नो चेंजेस कैश फ्लो में। और रिटर्न जो आता है आपका जीरो रिस्क इन्वेस्टमेंट बहुत कम आता है इस कंपेयर टू जो अपॉर्चुनिटीज अवेलेबल होती है मार्केट में। जैसे बैंक का एफ डी, कोई रिस्क है, पैसा डूबेगा नहीं डूबेगा, क्यों? सिक्योर है। उसी तरीके से बट मार्केट में शेयर मार्केट लगाएगा तो क्या हो गया, वो मार्केट रिस्क हो गया उसमें, तो जहां रिस्क आ गया तो फिर तो कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो हम बैंक का जो एफ डी है इसको हम जीरो रिस्क बोल सकते हैं, Zero risk, zero risk would imply no variations in net cash flow, ठीक है, return on zero risk investment would be low as compared to other opportunities available in market। तो यहाँ पे क्या मतलब जीरो रिस्क का मतलब कि यहाँ पे नेट कैश फ्लो में किसी तरह कोई चेंजेस नहीं है, वेरिएशंस नहीं है। और जो रिटर्न की हम बात कर रहे हैं जीरो रिस्क इन्वेस्टमेंट का, वो बहुत ही लो होता है। क्या होता है? लो होता है अगर आप कंपेयर करेंगे दूसरे अपॉर्चुनिटीज जो कि मार्केट में अवेलेबल है, ठीक है। तो हमेशा एक जोड़िएगा, समझिएगा, जो जहां ज्यादा अपॉर्चुनिटीज वहां ज्यादा रिस्क भी आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। सारा पॉइंट्स प्लीज कॉपी में लिखते चलिए, बहुत जरूरी है, पॉइंट्स बना के लिखिएगा तो ही फायदा करेगा, ओके।
यहाँ पे CAIIB के दो तरह के कोर्सेज है, CAIIB का पी पी टी यानी कंप्यूटर स्क्रीन रिकॉर्डेड कोर्स है और दूसरा है CAIIB का face to face video course. जो CAIIB का पी पी टी कोर्स यानी कंप्यूटर स्क्रीन रिकॉर्डेड कोर्स है, उसमें क्या होता है कि आपका कंप्यूटर का स्क्रीन रिकॉर्ड किया रहेगा और उसको आपको पढ़ाया हुआ रहेगा। फेस टू फेस पे क्या होता है कि मैं बोर्ड पे आके पढ़ाऊंगा, जैसे कभी आपने जो वीडियो देखा बिल्कुल फेस टू फेस कोर्स था वो, जहाँ मैं बोर्ड पे आके पढ़ा रहा था। ये इस तरह का कोर्स सबसे बढ़िया होता है, बेस्ट होता है। और आप ये मान के चलिए कि ये कोर्स कर रहे हैं तो आप फर्स्ट टाइम में ही आप पास कर जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं आता है इसमें, ठीक है। और उसके बाद इसमें सबसे बढ़िया चीज़ होती है कि डेप्थ, जो हम लोग डेप्थ खोजते हैं ना कि सब चीज़ कवर किया हुआ रहे, तो आपको इसके अंदर मिलेगा वो। और ये सबसे बेस्ट कोर्स है, सबसे पावरफुल कोर्स है। मैं यही कोर्स करने के लिए आपको रिकमेंडेशन दूंगा। दोनों कोर्सेज का कंपेयर करेंगे, दोनों जगह वीडियो लेक्चर कोर्स है, दोनों जगह केस स्टडी का वीडियो है। यहाँ पे छः हज़ार सेट क्वेश्चन बैंक है, बारह हज़ार सेट क्वेश्चन बैंक है, यहाँ तीस मॉक टेस्ट है और दोनों जगह रिविजन नोट्स है। वैलिडिटी की बात करें, दोनों जगह वैलिडिटी लाइफ लॉन्ग है। Paper A B M B F हो या बी एफ एम और रिटेल बैंकिंग हो, सभी के दाम आठ सौ रुपये, यहाँ सभी के दाम पंद्रह सौ रुपये। A B M plus B F M का दाम यहाँ पे पंद्रह सौ रुपये, यहाँ पे दाम है दो हज़ार सात सौ रुपये। अगर आप कॉम्बो पैक करते हैं, रिटेल पेपर एक साथ करते हैं, इसका दाम है दो हज़ार रुपये और इसका दाम यहाँ पे पैंतीस सौ रुपये, ठीक है। ज़्यादा जानकारी के लिए फ़ोन कर सकते हैं, फ़ोन नंबर हो जाएगा four times nine six eight five one two seven, दूसरा number seven eight two seven five four six nine four six. Website में जाकर डायरेक्टली ऑनलाइन ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं। वेबसाइट हो जाएगा triple dot J I B C I B study material dot com. Email I D हो जाएगा Sid Sinha one two three at of Gmail dot com. ये सारी इन्फॉर्मेशन मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दिया है, ठीक है। Thank you.